कृपया हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएँ। नमस्कार, Prabhat Khabar के वीडियो सेक्शन में मैं पंकज आप सभी का स्वागत करता हूँ। हम लगातार चुनाव पर चर्चा कर रहे हैं, जैसे जैसे जो चुनाव की रणनीति है वो आगे बढ़ी, हम भी चर्चा करते रहे, समझने की कोशिश करते रहे कि कौन आगे जा रहा है, चुनाव लड़ रहे हैं तो स्थिति क्या बन रही है। अब हमारी चर्चा एक मुकाम पर पहुंची है। आज परिणाम आ गए, जो जीत है वो स्पष्ट हो गई, महागठबंधन की सरकार बन रही, बनती दिख रही है अभी तक जो रुझान है। आनंद भैया, क्या ये इस परिणाम की उम्मीद थी?
बेशक उस दिन से, जब दिन से पहले दिन से हम लोग बात कर रहे थे, जब यूपीए का इंटैक्ट गठबंधन जब झारखंड में बन गया तो एक पोलराइजेशन वोट का दिख रहा था शुरू दिन से, जब से हम लोग बात कर रहे थे तब से दिख रहा था। और भाजपा के लिए चुनौती तब और बन गई जब आंसू उनके साथ नहीं गया। तो एक बड़ा ही तगड़ा ध्रुवीकरण दिख रहा था महागठबंधन की ओर JMM के नेतृत्व में। तो आज जो चुनाव परिणाम आए हैं उसमें हम यही कह सकते हैं कि झारखंड को Hemant पसंद है, ये मैंडेट लोगों ने दिया है। आज को 44 सीट पर अभी जो रुझान है ताज़ा, उस पर महागठबंधन आगे है। Congress बड़ा गेनर के रूप में उभर रही है, सामने 13 से 14 सीट Congress को आ रही है, 31 सीटों पर Congress ने चुनाव लड़ा था। तो पंकज, ये बहुत बड़ा मैंडेट है जो महागठबंधन की तरफ गया और एक बहुमत की सरकार फिर महागठबंधन ने को मिली है झारखंड में, एक मौका Hemant सोरेन को मिला है।
मतलब ऐसे रिजल्ट की इसलिए मैं पूछ रहा हूँ इस सवाल क्योंकि एक तो स्पीकर भी पीछे चल रहे हैं, दिनेश उरांव, लक्ष्मण गिलवा हैं वो भी पीछे चल रहे हैं, मुख्यमंत्री भी पीछे चल रहे हैं। तो भाजपा के ऐसे दिग्गज नेता जिन पर सबकी नज़र थी, क्या वो स्थिति इतनी विकट थी कि ये भी अपनी सीट नहीं बचा पाए?
देखिए पंकज, जब चुनावी बयार चलता है ना तो उस आंधी में बहुत कुछ उड़ जाते हैं। और जिस दिन सरजू राय ने इस बगावत को की कमान संभाली थी और जब उन्होंने नॉमिनेशन कर दिया था सीएम के खिलाफ, तो एक फिजा पर उस तरह की हवा तैर रही थी भाजपा के खिलाफ, जो इनके अंदर के इन फाइटिंग्स थे वो खुल के सामने आ गए। तो क्या, और आप समझिए, देश का पहला इतिहास होगा जब कोई कैबिनेट का मंत्री किसी मुख्यमंत्री के खिलाफ चुनाव लड़ रहा हो और वो उसके लिए नई सीट हो, और वो ऐसी सीट जहाँ मुख्यमंत्री पिछले पाँच बार से चुनाव जीत रहे हैं और छोटा मार्जिन नहीं, सिक्सटी परसेंट वोट जो पूरा पोल होता था वहाँ का, वो रघुवर जी के खाते में जाता था। बड़ा मार्जिन से चुनाव जीतते रहे हैं लगभग हर बार। और, और इस तरह से एक चुनौती जब कैबिनेट का मंत्री दे और एक हवा बना ले अपनी चुनाव की, तो उसमें कोई दिग्गज बचते नहीं है। तो गिलुआ तो बहुत छोटे चीज़ थे, और जो जिस जो मुख्यमंत्री चुनाव हारने के करीब में पहुंच रहे हैं या बहुत बड़ा मार्जिन जो अभी तक दिख रहा है सात हज़ार का मार्जिन है, अभी बहुत स्पष्ट नहीं कहा जा सकता है राजनीति में और चीज़ें चुनाव के समय में खास करके। लेकिन मुख्यमंत्री को तो एक चुनौती, बड़ी चुनौती मिली जिस समय हम लोग बात कर रहे हैं अभी, परिणाम जो भी हो, तो ये पूरी तरह से अब स्पीकर चुनाव हार रहे हैं, वो भी बड़ा मार्जिन से चुनाव हार रहे हैं। मेरी जानकारी में ग्यारह हज़ार से ज़्यादा वोट वहाँ पर JMM के कैंडिडेट ला रहे हैं। और उसके बाद फिर आपके इनके सात, सात से लगता है कि हमको चार से पाँच मंत्री हार रहे हैं, इनके राज परिवार हार रहे हैं।
उसके बाद सीपी सिंह को रांची जैसे जो माने अवैध सीट था, जहां कोई चुनौती नहीं थी भाजपा को, उनको जीतने के लिए माने पसीने JMM ने छुड़ा दिए। हाँ, 500 सीट से कभी वो लीड कर रहे हैं, माने टी ट्वेंटी का गेम बना के रख दिया JMM ने यहाँ पर। तो वाकई में ये बहुत ही रोमांचकारी चुनाव रहा पूरे तरह से।
जब जमशेदपुर से निकल रहे थे मुख्यमंत्री रघुवर दास, उस वक्त उन्होंने बयान दिया था कि हम हमारी ही सरकार बनेगी, और उस वक्त वो लीड भी कर रहे थे अपनी सीट पर। लेकिन जब वो रांची पहुंचे होंगे तो वो लीड बदल गई। सरयू राय उस समय लीड कर रहे थे तीन हज़ार सीट पर। तो वो आत्मविश्वास उस उस वक्त भी अंतिम क्षण में भी उनके मन में था कि हम लोग जीतेंगे और हमारे नेतृत्व में सरकार बनेगी। तो कुछ लग रहा है अभी भी ऐसी उम्मीद है?
नहीं, अब तो कोई उम्मीद नहीं बची है, there is no hope at all. अब कोई होप नहीं है कहीं से BJP के लिए कोई सरकार बनाने की जैसी चीज़ है। और अभी कुल मिलाकर के महागठबंधन की सरकार बनते दिख रही है। अब कोई बड़ा मतलब उलटफेर नहीं हो रहा है, कहें कि हम लोग इस समय बात कर रहे हैं पर बहुत ही देर हो चुका है तब बात कर रहे हैं। तो ये है कि चीज़ें अब भाजपा के हाथ से निकल गई है, अब भाजपा के हाथ में वो सत्ता नहीं है। और अभी भी तुरंत सीएम ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कहा और किया, उन्होंने अपने हार को स्वीकार किया, अपनी हार को नहीं स्वीकार किया, पार्टी की भाजपा के हार को स्वीकार किया। तो अब जब जो लीडर पिछले पाँच साल से इस राज्य को का नेतृत्व कर रहा था, वो अगर अब हार को स्वीकार रहा है तो अब कुछ भाजपा के पास बची नहीं। और जहाँ तक आप सुबह की बात कर रहे हैं तो राजनीति में ये चीज़ें चलती है। जब सुबह सुबह का रुझान आया था, मैं भी नेताओं से बात कर रहा था, तब भी उनको पैंसठ पार के लक्ष्य ही दिख रहे थे कि पैंसठ पार करेंगे, लेकिन ज़मीनी सच्चाई ये नहीं थी जो मैंडेट सामने आया है।
JMM जिस तरह अकेले दम पर, आप भी अभी थोड़ी देर पहले हमारी बातचीत हो रही थी कि अकेले दम पर भी कभी उम्मीद नहीं थी कि इतना अच्छा प्रदर्शन करेगी, क्योंकि महागठबंधन इम्पैक्ट था, एक साथ चुनाव लड़ा। मैंने कई रैलियां कवर की हैं, जिस तरह नेताओं के बैठने को लेकर अलग अलग पार्टियों के बीच मतभेद हो जाता है, हम पहले बोलेंगे तुम बाद में बोलोगे, वो भी इस बार महागठबंधन में कम दिखा। तो क्या इनकी एकजुटता भी एक कारण थी?
बेशक ये रहा इन, इन लोगों में एकजुटता और बहुत प्रैक्टिकल, बहुत टैक्टिकल जिसको कह सकते हैं, इन लोगों ने सीट बंटवारा किया था। आप देख लें Congress का फर्स्ट और सेकंड सीटिंग सीट का बंटवारा था, तो वाकई में जो पिछली बार सेकंड पोजीशन पर रहा हो और पाँच साल क्षेत्र में रहा हो तो कुछ कर लेगा, अच्छा कर लेगा, जो दिखा भी चुनाव में नए लोग जुट करके आ रहे हैं। और मैं बताऊं कि आपको ये मैंने कल्पना से परे है कि सीधे सीधे सबसे बड़ी पार्टी के रूप में आज झामुमो उभर करके सामने आ रही है। जो अभी तक की सूचना है, जो रुझान है, उसके मुताबिक बत्तीस सीट के साथ है वो। हम लोग ये मान के चले थे कि सबसे बड़ी पार्टी के रूप में भाजपा सामने आएगी, महागठबंधन को भले ही बहुमत मिल जाए या बहुमत के नज़दीक रहे, लेकिन अगर आप जब भाजपा लार्जेस्ट पार्टी नहीं बन पाई तो अब तो भाजपा को सोचना होगा, उसको नए सिरे से उनकी रणनीति के ऊपर विचार करना होगा कि मतलब पब्लिक ने, जनता ने, वोटर्स ने को वो कन्विंस नहीं कर पाए, मुद्दे उनके नहीं जा सके उनके तक, और जो विकास का एजेंडा जो ये बता रहे थे उस पर कहीं ज़्यादा हावी हुआ ये JMM का आक्रमण, Congress का आक्रमण। और नौ नौ रैलियां प्रधानमंत्री जी से स्टेट में करें इक्यासी सीट पर, हाँ ग्यारह रैलियां हुई अमित शाह की, तो ताबड़तोड़ रैलियां भी हुई। भाजपा केंद्रीय नेतृत्व ने भी कोई कोर कसर नहीं छोड़ा था इस चुनाव में, आपने देखा होगा कवरेज के दौरान। और सारे मुद्दे तीन सौ सत्तर से लेकर के और जितने राष्ट्रीय एजेंडे होते हैं और जो नीतियां रही भाजपा के हाल के दिनों में, जिस पर पूरे देश के अंदर एक गोलबंदी दिख रही थी भाजपा को, तो वो सारे मुद्दे लेकर के भाजपा यहाँ आई। लेकिन मुझे लगता है कि ग्रास रूट की चीज़ें, ग्रास रूट की समस्याएं जिसको भाजपा उस अंडर करंट को नहीं समझ सकी, जिसका परिणाम सामने दिख रहा है।
अच्छा, जिस वक्त चुनाव होने वाला था एक बड़ा फेरबदल हुआ, Congress के कई दिग्गज नेता इसमें आ गए थे, सुखदेव भगत थे और भी कई बड़े बड़े नेता थे। तो जैसे सुखदेव भगत तो लोहरदगा बचा नहीं पाए, मांडर में भी स्थिति वही रही, कुणाल सारंगी हार गए, तो ये पूरा दाव उलट पड़ा।
देखिए, भाजपा ने एकदम ऐन वक्त में हायर एंड फायर का खेल खेला कि जो विधायक दूसरे दल के उनको शामिल किया जाए और फिर उसको चुनाव जीतेंगे। उनको ज़्यादा भरोसा अपने लोगों से। हमको लगता है कि ये बड़ी चूक हुई भाजपा से, क्योंकि मैं बताऊं, कुणाल सारंगी चुनाव हारने के कगार पर हैं, मनोज यादव चुनाव भरी से हार रहे हैं, सुखदेव भगत चुनाव हार रहे हैं, उसके उसके बाद प्रकाश राम जो JMM से भाजपा में जिन जो आए वो चुनाव, मैं उन विधायकों का बात कर रहा हूँ जो इस चुनाव में दल बदल के चले गए। तो यानी दल बदलुओं को जनता ने एक तरह से नकारा है, जो दल बदल के, जो अपने निष्ठा ईमानदारी बदल के दूसरी पार्टियों में गए, उसको जनता ने पसंद नहीं किया है। इस मैंडेट का भी एक इशारा है।
अभी थोड़ी देर पहले तस्वीर आई थी, हालांकि साढ़े चार बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस है Hemant सोरेन की, तो Hemant सोरेन जब बात करेंगे, चर्चा करेंगे, तो सबसे अहम क्या है उनकी सरकार के लिए, ऐसे कौन से मुद्दे हैं जिस पर उन्हें ध्यान देना चाहिए आने वाले वक्त में, जो बहुत ज़रूरी हैं जनता के लिए?
मुझे लगता है कि जो अलायंस पार्टनर्स जो होते हैं और अलायंस की सरकार होती है, जो हम लोग देखते आए हैं, उसमें सबसे बड़ी समस्या ये होती है कि उसमें एक समन्वय, कोऑर्डिनेशन का अभाव होता है, जो सिंगल हैंडेड पार्टी में जो BJP ने नहीं झेला। BJP जो नीतियाँ लेकर के आई वो नीतियाँ अपनी उसकी अपनी थी, बहुमत की सरकार थी तो बहुत रोक टोक नहीं था, जैसा चाहा वैसा किया, ठीक है, अच्छा किया बुरा किया वो पार्टी का मूल्यांकन का विषय है। लेकिन अब JMM के लिए चुनौती होगी कि जो नीतियाँ लेकर के आते हैं उनके अलायंस पार्टनर कितना इसको लाइक करते हैं, अलायंस पार्टनर में कितनी सहमति बन सकती बनती है, सरकार बिना झगड़े झंझट के कैसे चलेंगे, कैबिनेट का बंटवारा कितना सुगमता से होगा, ये सारे अहम मुद्दे हैं। और जो विकास का एजेंडा है, जो विकास पर जो इतना बड़ा मैंडेट आज JMM को मिला है, सबसे लार्जेस्ट पार्टी के रूप में उभर कर आई है, सबसे बड़ा गठबंधन बन करके आया है, सत्ता तक पहुंचाया है जनता ने, उसके सामने तो बेशक जब आपको इतनी बड़ी ब, बड़ा बहुमत मिलता है तो आपकी जवाबदेही, आपका दायित्व भी बहुत बड़ा हो जाता है, क्योंकि एक बड़ा सेक्शन आप पर विश्वास करके दे रहा है, तो सबको खुश करना है, तो ये बड़ी चुनौती है सबको खुश करना।
आप हार का ज़्यादातर लोग जो सोशल मीडिया पर जो चर्चा है इस वक्त, हार का सबसे बड़ा कारण लोग मानते हैं कि जिस तरह आत्मविश्वास रहा, आत्मविश्वास से ज़्यादा रहा कि एक घमंड कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत आ गया, जिस तरह नारा दिया गया कि अब की बार रघुवर सरकार, वो उस नारे का विरोध भी सरयू राय ने किया, तो क्या ये भी एक बड़ा कारण है कि जिस तरह का बिहेवियर जनता के बीच गया, जिस तरह की छवि जनता के बीच गई मुख्यमंत्री को लेके, वो भी एक तरह से जनता के मन में रही वोट देते वक्त?
देखिए, दो चीज़ें हुई। एक तो कि जो भाजपा का जो विकास का एजेंडा था और जिस विकास के नाम पर वो चुनाव पर लड़ने जा रही, वो बहुत प्रोपगेट नहीं हो सका जनता के तक। वो चीज़ें इतनी सारी योजनाएँ, उज्ज्वला योजना है, शौचालय की योजना, बहुत सारी योजनाओं का ये लिस्ट पूरे लोगों तक बताया इन लोगों ने कि हमारा ये, ये काम है और वाकई में सरकार ने काम भी किया था, जो दिखा पिछले पाँच साल में सरकार का काम भी था, लेकिन वो मैसेज थ्रो नहीं हो सका जनता तक। एक सवाल तो ये है। दूसरा कि BJP के अंदर इतना इन फाइटिंग्स रहा जो दिख रहा है, कैडर बेस्ड पार्टी है, मैं मानता हूं कि कैडर बेस्ड पार्टी है, सबसे ज़्यादा वो कार्यकर्ता इसके पास है, लेकिन जब बाहर से प्रत्याशी ले जाकर के दिए तो वो ऐसे प्रत्याशियों को वहाँ का कैडर जो ज़मीनी कार्यकर्ता था पचा नहीं पाया और बहुत ही वैसे ऐसे सीटें भाजपा हारी है जहाँ सबसे ज़्यादा प्रत्याशी थे, बाहर के प्रत्याशी आए, वो सीटें थी। दूसरा जो एक टेम्पो और टोन जो बना हुआ था भाजपा का, पैंसठ पार का जो लक्ष्य इन लोगों ने रखा था, उसको बहुत ही मतलब सरजू राय को टिकट नहीं देने के बाद वो पूरी तरह से पंक्चर हुआ और पूरा एक इनफाइटिंग्स, पूरा एक टकराहट संगठन के अंदर अंदर का विवाद खुल करके भाजपा के सामने आया, जो एक बड़ा नुकसान का कारण मुझे दिख रहा है।
आजसू को भी नुकसान हुआ, जेवीएम को भी नुकसान हुआ है। पिछली बार जितनी सीटें दोनों पार्टियों ने जीती थी उतना नहीं जीत सकी। निर्दलीय भी इस बार कम है। तो इन छोटी छोटी पार्टी और जो निर्दलीय उनकी भी कोई भूमिका होगी या अपने दम पे सरकार बना लेगी, अगर जो अभी रुझान है उसी हिसाब से सारी चीज़ें रही तो?
पूरे अगर परिणाम को आप देखेंगे, अभी तक का जो परिणाम है, रुझान के आधार पर जो परिणाम है, उसमें देखेंगे छोटी पार्टियों के कौन लोग जीते हैं, छोटी पार्टियों के लीडर्स जीते हैं, सुरेश महतो जीते हैं, लगातार दो बार से चुनाव हार रहे थे, वो अपने क्षेत्र में मेहनत किए, लगातार नेतृत्व करते रहे और एक अपने मास को एक कन्वे किए कि हम नेता हैं और क्षेत्र पूरे लीडरशिप में मेरा चुनाव हो रहा है, तो सिल्ली में जनता ने किया। बाबूलाल मरांडी लगातार पांच चुनाव हार रहे थे, उनको जनता ने एक मौका फिर दिया राजधनवार से। प्रदीप यादव जीते, बंधु तिर्की जीते, जेवीएम के तीन लोग जीते, तीनों लीडर हैं वही जीते, कोई नया चेहरा जेवीएम ला करके सामने नहीं ला सकी। मतलब जिस दिन से हम लोग बात कर रहे हैं पंकज, उस दिन से ही बातें हो रही है कि ये पूरा पोलराइज्ड गेम है, दो ध्रुवों का खेल है, भाजपा वर्सेज महागठबंधन था। अब जो ये आपको छोटे-छोटे जो दल दिख रहे हैं जीतते हुए, वो अपने नेता के क्रेडिबिलिटी पर जीत करके आए हैं, चाहे वो आंसू का हो, आंसू एक गोमिया सीट को मतलब है जीत के करीब, और एक सिमरिया है तो गोमिया में लगातार पिछले बार भी लंबोदर महतो रहे, बहुत अच्छा फाइट किया था, तो इस बार भी तो जनता ने कोई नए चेहरे को या पार्टी पर उस तरह से विश्वास नहीं किया और सीधा सीधा वोट हम अगर ये कहें कि सोच लिया कि हमको वोट बर्बाद नहीं करना है, तो उस तरह का मैंडेट गया कि हमको या तो BJP को देना है या BJP के एंटी BJP में जाना है। तो ये एक पूरा सिनेरियो रहा इस चुनाव का।
अच्छा, आखिरी में मेरा अंतिम सवाल है, जैसे हम बात कर रहे हैं भले कि राष्ट्रीय मुद्दा ज़्यादा यहाँ पर फोकस हुआ, छोटे छोटे मुद्दे पर बात नहीं हुई जो बहुत ज़मीनी है। बेरोजगारी बड़ा मुद्दा थी, पारा शिक्षक का जो आंदोलन था उन पर जो लाठियाँ चली वो बड़ा मुद्दा था, आंगनबाड़ी सेविका थी ये बड़ा मुद्दा था, उन पर भी लाठियाँ चली। तो इन छोटे छोटे मुद्दों की वजह से भी क्या वो चीज़ें बड़ी होती गई?
एकदम लाजमी है और बेशक ये बातें हैं कि जब आप कोई ऐसी चीज़ें हैं जो इसको, जो आक्रोश है लोगों पर या फिर मान लीजिए कोई नाराज़गी है, तो वो अगर आप समय रहते उसको नहीं सुधार पाए या समय रहते उस पर मलहम नहीं लगा पाए तो ये चीज़ें तो बड़ी हो जाती है। तो जैसे पारा शिक्षक का मामला है, आंगनबाड़ी सेविका का मामला है, तो ये चीज़ें सामने खुल करके आई कि कहीं ना कहीं इनकी नाराज़गी थी ग्रास रूट में, और ये चूँकि बड़ा वर्ग हो जाते हैं और ये मैं बताऊँ कि ये एक मैंडेट तैयार कर देते हैं ग्रामीण इलाकों में, ये पारा शिक्षक हो या आंगनबाड़ी सेविका हो, और एक बड़ी फौज है अभी इनकी, तो एक किस्म का वातावरण बन जाता है मतलब उन चीज़ों के कि सरकार हमारे साथ ऐसा करे वैसा करे, तो ये वातावरण भी बना है बेशक। हाँ, और यही कारण है कि वो जो चीज़ें जानी थी विकास के एजेंडे को आम लोगों के बीच में, उसमें कहीं ना कहीं ऐसे लोग जो हैं या ऐसी ताकतें हैं या ऐसे चीज़ें जो सामने आई वो कहीं ना कहीं हर्डल्स बने BJP के लिए और इसको बढ़िया से भुना ली महागठबंधन ने।
अब जैसे जैसे बात आगे बढ़ेगी, अब राज्यपाल बुलाएंगी, जो भी सबसे बड़ी पार्टी है महागठबंधन, उन्हें आमंत्रित करेंगी, वो आगे सरकार गठन की प्रक्रिया शुरू होगी, कौन कि कौन से मंत्री को कौन सा पद मिलेगा, ये बातें भी आगे चलेंगी। हम चर्चा आगे भी जारी रखेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि महागठबंधन जो है उसके आगे की रणनीति क्या है, किसे कौन सा मंत्री पद मिल रहा है, कौन कौन कैबिनेट में शामिल हो रहा है। हमारे साथ बने रहिएगा। अगर आप भी इस पूरे चुनाव को नज़दीक से देख रहे हैं और आपके हिसाब से भी आपका कोई आकलन है कि इस हार जीत का क्या बड़ा कारण रहा है, तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइए। धन्यवाद कि आपने पूरा वीडियो देखा। नमस्कार।